नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ समय से दो फिल्मों की चर्चा बहुत ज़्यादा हो रही थी और उन पर विवाद भी हो रहा था। एक फिल्म थी 92 अजमेर फाइल्स और दूसरी फिल्म थी बहत्तर हूरें। बहत्तर हूरें लास्ट फ्राइडे को रिलीज हो गई और फिल्म जो है बुरी तरह से फ्लॉप भी हो गई है। फिल्म का बजट कुछ रिपोर्ट्स में 10 करोड़ और कुछ रिपोर्ट्स में 35 करोड़ रुपए बताया गया है, लेकिन 10 करोड़ का बजट भी अगर माना जाए तब भी फिल्म जो है बुरी तरह से डिजास्टर हो चुकी है। फिल्म ने तीन दिनों में सिर्फ डेढ़ करोड़ रुपए की कमाई की है और फिल्म ने मंडे को तो जो है सिर्फ पंद्रह बीस लाख रुपए ही कमाए हैं। यानी फिल्म तीन चार करोड़ रुपए भी पूरे लाइफ टाइम कलेक्शन कर ले तो बहुत बड़ी बात है। यानी फिल्म अपने बजट का आधा भी नहीं निकाल पाएगी। इस फिल्म को को प्रोड्यूस किया है अशोक पंडित ने, जो कि सरकारी फ्लॉप फिल्म मेकर है। बहत्तर हूरें एक अवेयरनेस के उद्देश्य से बहुत अच्छा विषय था, लेकिन फिल्म मेकर्स ने भेड़ चाल में बिना दिमाग लगाए फिल्म बना दी और सोचा कि हिंदू तो इस समय जो है बावला हुआ घूम रहा है, मुसलमानों के अगेंस्ट बताकर कुछ भी चेप दो सब देखने दौड़े चले आएंगे। लेकिन ऐसा नहीं होता और फिल्म जो है उसका नतीजा यही रहा कि बुरी तरह से फ्लॉप हो गई। मैंने ये फिल्म जो है लगभग 40 से 45 मिनट की देखी और इतने में ही मेरे सर के दर्द ने गुस्से में पूछा, तुझे फिल्म बुरी लगी तो मैं आ गया, मुझे फिल्म बुरी लग रही है मैं किसको बुलाऊं। सोचो कि दर्द को भी दर्द होने लगे तो फिल्म कितनी बकवास होगी। ना कहानी ढंग से लिखी गई, ना डायरेक्शन ढंग का था। लेकिन फिल्म में अगर कुछ देखने लायक है तो वो है पवन मल्होत्रा की एक्टिंग। वो एक बेहतरीन एक्टर है और अंडररेटेड एक्टर है। मुझे ये समझ नहीं आया कि ये फिल्म आखिर बनाई क्यों है, इसके पीछे का उद्देश्य क्या था। बहती गंगा में हाथ धोना कि 10-15 करोड़ रुपए लगा दो और 100-200 करोड़ रुपए की कमाई करके बैठ जाओ। यानी ये फिल्म मेकर्स जो है आम जनता को कितना फुद्दू समझ के बैठे हैं। गैंग्स ऑफ वासेपुर में जो है तिग्मांशु धूलिया का एक डायलॉग था, वो बहुत फेमस हुआ था, हिंदुस्तान में जब तक सिनेमा है लोग चुनौतियां बनते रहेंगे। जिस तरह फिल्म बनाई है उसके हिसाब से बहत्तर हूरें क्या एक भी हूर नहीं मिलने वाली। अरे ये फिल्म बनाने वाले जो है इतने ज़्यादा जेलस दिख रहे हैं कि बस क्या ही बताऊं। खुद से एक नहीं संभल रही, लेकिन कोई इंसान जीते जी भी चार चार को उड़ती चिड़िया दिखा रहा है और मरने के बाद भी बहत्तर हूरों के साथ में स्विमिंग पूल में नहा रहा है। तो जेलस के मारे ये फिल्म बनाई गई है ताकि लोग जो है भोले भाले लोगों को गाली दे। क्यों गाली दे? वैसे स्विमिंग पूल में नहाना कोई गुनाह है क्या?
वैसे ये सुविधा जो है इन लोगों को नहीं मिल रही तो इसमें जो है उन बेचारों का क्या दोष है? धर्म या मज़हब कोई भी बुरा नहीं होता है। मुझे तो इस्लाम जो है, इस्लाम जैसा खूबसूरत मज़हब इस दुनिया में कोई दूसरा लगता ही नहीं है। इतना प्यारा, इतना शांति पसंद, एकदम ईमान के पक्के लोग। लेकिन कलयुग है ना, और कलयुग में ऐसे अच्छे लोगों को पसंद नहीं किया जाएगा, तभी तो ऐसा हो रहा है। अगर किसी ढंग के विषय पर फ़िल्म बनाई जाती तो मुझे भी अच्छा लगता, लेकिन ये तो मुस्लिम भाइयों की बहत्तर हूरों पर दांत गड़ा के बैठे हैं। अरे जिसका काम चल रहा है चलने दो ना, इसमें दिक्कत क्या है? जिसे दिक्कत हो रही है वो जाके अपनी सिंगल हूर से दिल बहलाए, ऐसे दूसरों की थाली में ताका झांकी करना शोभा नहीं देता। बहत्तर हुरे एक बहुत ही बढ़िया स्कीम है। मैं भी जो है इसे किडनी की गहराइयों से बहुत पसंद करता हूँ और मैं तो जो है चाहता हूँ कि इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रसार और प्रचार किया जाए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकें। हमारी सरकारी योजनाओं का हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं, फिर जो मज़हब में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है स्कीम, उसका फ़ायदा क्यों ना ले। मैंने खुद जो है जिस दिन से यूट्यूब पर हूरों का डिस्क्रिप्शन सुना है, मैं तो खुद जो है उन्हीं के सपने देखता रहता हूँ। अब तो मुझे जो है खुद ये साधारण फीमेल्स सुंदर ही नहीं लगती। और कोई भी अगर ये सोच के बैठा है कि बहत्तर हुरों के लालच में मैं ये सब कुछ बोल रहा हूँ, देखो मुझे बहत्तर हुरों का कोई लालच नहीं है भाई। मैं तो चाहता हूँ कि समाज, हमारा ये समाज इस स्कीम का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाए। अच्छी चीज़ों को प्रमोट करना चाहिए, मैं भी कर रहा हूँ। जैसे हलाला, हलाला तो मुझे बहत्तर हुरों वाली स्कीम से भी, उससे भी बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन अच्छी चीज़ों के, अच्छे लोगों के दुश्मन बहुत ज़्यादा होते हैं। लोग ऐसी चीज़ों को आगे बढ़ने नहीं देते। अशोक पंडित पिछले पाँच छः साल से सरकारी तलवे चाट के दो रुपल्ली ट्विटर पर दिहाड़ी मजदूरी कर रहा है, जलता है, दूसरों की खुशियों को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। लेकिन अब फ़िल्म फ्लॉप हो गई, शायद अकल ठिकाने आ जाए।